हेलो बच्चा लोग, welcome to Initiator Academy. Question में पूछा गया है स्टेटमेंट वन यहाँ पे हमारे पास दी हुई है। What is this statement one? Both complexes, both CoNH36 positive and CoF63 negative complexes are octahedral, what differs in their magnetic behavior. दूसरा है CoNH3 63 positive is diamagnetic whereas CoF63 negative is paramagnetic in nature. देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं कोबाल्ट की। कोबाल्ट का एटॉमिक नंबर होता है 27, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनेगा थ्री डी सेवन और फोर एस टू। अब कोबाल्ट यहाँ पर प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल गए, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल गया, ये आ गया थ्री डी सिक्स। देखिए अब कोबाल्ट अगर प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो अमोनिया जो है इसके साथ कैसे एक्ट करता है? Ammonia as a strong field ligand act करता है। सो इसके कारण आपके पास यहाँ से क्या हो जाती है, पेयरिंग जो है, पेयरिंग यहाँ से क्या करती है, टेक प्लेस करती है। तो यहाँ से क्या आ जाता है, बेसिकली यहाँ पर पेयरिंग हो जाएगी। पेयरिंग मतलब है कि ये कोबाल्ट है, हमारे पास डी में सिक्स इलेक्ट्रॉन है, तो ऑब्वियस है सारे इलेक्ट्रॉन यहाँ पे क्या होंगे, पेयर हो जाएंगे, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। तो ये इलेक्ट्रॉन भी यहाँ से क्या होंगे, पेयर हो जाएंगे। These electron are also got paired. तो ये पेयर हो जाएंगे, तो इसका मतलब यहाँ पर हमारे पास जो हाइब्रिडाइजेशन है वो डी टू एस पी थ्री हो जाएगी और ये octahedral कॉम्प्लेक्स होगा। लेकिन जो फ्लोराइड है, फ्लोराइड जो है वो वीक फील्ड लिगेंड है। वीक फील्ड लिगेंड होने के कारण ये पेयरिंग नहीं कर पाएगा, इसलिए यहाँ पर जो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनेगा वो कुछ ऐसा आपके पास बन जाएगा लाइक this, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो ये जो कॉम्प्लेक्स आपके पास क्या होगा, ये आपके पास जो वो पैरामैग्नेटिक हो जाएगा नेचर में। कैसा हो जाएगा, पैरामैग्नेटिक इन नेचर। और ये जो कॉम्प्लेक्स यहाँ पर है ये आपके पास कैसा हो जाएगा नेचर में, this is diamagnetic in nature, diamagnetic होगा ये नेचर में। तो इसका मतलब दोनों कॉम्प्लेक्सेस का मैग्नेटिक बिहेवियर अलग है और दो, पहले वाला डायामैग्नेटिक है, दूसरे वाला पैरामैग्नेटिक। तो both statement one and statement two are true. Kindly like and subscribe my channel for more such videos. Thank you.